नमस्कार दोस्तों, आप सीके चैनल में आपका स्वागत है, आज मैं ये खुपसूरत सा लेडी शू लाएं हूँ, आप इसे लेडी शू कहें, शॉक्स कहें, जूती कहें, जुराब कहें, या स्लिपर कहें, आज मैं ये खुपसूरत सी जूती डिजाइन लाएं हूँ, जो चार से पांच नमबर पैर के लिए है और दोनों पैर में ये एक जैसी ही बनती है बनाना बहुत ही आसान है और देखिये कितना खुबसूरत है इस खुबसूरत सी जुत्ती को बनाने के लिए मैंने दस नमबर की सलाई पे सिंगल उल्ट से एक चौरासी फंदे डाले है और सोला लाइन उल्टा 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 बना है सामने से भी उल्टा और पीछे से भी उल्टा जिससे आठ फंदो की धारियां आ गए है देखिये एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ फंदो की धारिया आ गए है सोला लाइन हमने उल्टा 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 बना है दोनों साइट से जिससे आठ उल्टे फंदो की धारियां आ गए है अब हम यहाँ पे यह हमारा सत्रहवा लाइन है और सामने से तो अब हम यहाँ पे अपना दूसरा कलर अटैश करेंगे तो हमने अपना दूसरा कलर अटैश कर लिया अब दूसरे कलर के उनसे पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे अगले फंदे को स्लिप करेंगे नेक्स्ट फंदा सीधा अब हमें अगले फंदे को स्लिप करना है तो ऐसे हम पर्ल वाइस राई डालेंगे और इसे स्लिप करेंगे नेक्स्ट फंदा सीधा अगला फंदा स्लिप करेंगे नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे फिर स्लिप करेंगे फिर सीधा बुलेंगे तो इसी तरह एक फंदे को सीधा बुनते हुए और अगले फंदे को स्लिप करते हुए पूरी लाइन कम्पलीट कर लेंगे तो देखिए फ्रैंस एक फंदे को सीधा बुनते हुए और अगले फंदे को स्लिप करते हुए हमने पूरी लाइन कम्प्लीट कर ली अब हम आ जाते हैं रॉंग साइट में तो जिस फंदे को हमने slip किया है उसे वापस हम slip कर लेंगे उनको दूसरी ओर करेंगे और देखिए इस फंदे को हमने सीधा बुना था तो रॉंग साइट से भी हम इसे सीधा ही बुनेंगे अब अगले फंदे को हमने slip किया था तो उन अपनी ओर करेंगे इस फंदे को हम slip कर लेंगे उन दूसरी ओर करेंगे नेक्स्ट फंदा देखिए हमने सीधा बुना था तो हम रॉंग साइट से भी सीधा ही बुनेंगे उन अपनी और अगला फंदा स्लिप करेंगे उन दूसरी और नेक्स्ट फंदे को सीधा बुनेंगे उन अपनी और अगला फंदा स्लिप करेंगे उन दूसरी और निक्स फंदे को सीधा बुनेंगे तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे एक फंदे को स्लिप करेंगे अगले फंदे को सीधा तो देखिए फ्रेंट्स बुने हुए फंदे को सीधा बुनते हुए और slip किये हुए फंदे को slip करते हुए हमने दूसरा लाइन भी complete कर लिया अब हम आयाते हैं सामने की तरफ और border के बाद ये हमारा तीसरा लाइन है तो इस लाइन में हम अपने primary color के उनसे पहला फंदा एजिस्ट्रीच है इसे सीधा बुन लेंगे और इसके अलावा तीन फंदों को हम सीधा बुनेंगे ये हमारा primary color का फंदा है तो इसे और ये secondary color वाले फंदे को और ये primary color वाले फंदे को इन तीन फंदों को हम सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन और चौथे फंदे को हम slip कर लेंगे तो पहला फंदा एजिस्टीच है और इन ही चार फंदो को हमें पूरी स्लाई में दोराना है तीन फंदे को सिधा बुनना है देखिए ये हमारा इसी कलर का फंदा है तो इसे दूसरा दो और तीन इन तीन फंदो को हमें सीधा बुनना है और एक दूसरे कलर वाला यह जो फंदा है इसे हमें स्लिप करना है फिर तीन फंदे सीधे एक दो तीन चौथे फंदे को हमें स्लिप करना है अब यहाँ देखिए, यह पहला फंदा हमाराpha एजिस्टिस है, इसे आप छोड दीजेए, अब देखिए जु सकंडरी कलर के फंदे बूने गया हैं, तो एक फंदे को हमें बूनना है और अगले फंदे को हमें स्लिप करना है तो यह देखिए हमारे प्रायमरी कलर वाले दू फंद'े के बीच में यह एक फंद'ा है, तो यह तीन संद'य हमने बुन लिया, अगला सकंडर्री करार्वाला फंद' हमने स्लिप कर लिया, फिर देखे है यह तीनСТ' उन्स के बिच में विया तो इसे हमने बुन लिया, फिर slip किया फिर बुना और अब किये हमें देखिए ये दूसरा फंदा है तो इसे slip करेंगे फिर तीन फंदे को हम सीधा बुनेंगे एक दो तीन और फिर देखिए ये दूसरा फंदा है एक फंदा हमने बुन लिया तो अगले फंदे को हमें slip करना है फिर इस बारे secondary फंदे को हमें इन तीन फंदों के साथ बुनना है तो यह हमने बुन लिया एक दो तीन फिर इसे हम स्लिप करेंगे फिर अगले तीन फंदे को हम सीधा बुनेंगे फिर इसे हमें स्लिप करना है फिर तीन फंदों को सीधा फिर स्लिप करना है अब देखिए यहाँ पे, दो सेकेंडरी कलर वाले फंदे के बीच में तीन प्राइमरी फंदे आ जा रहा है, देखिए, दो सेकेंडरी कलर के बीच में तीन प्राइमरी वाले फंदे, यहाँ भी देखिए, दो सेकेंडरी कलर के बीच में तीन प्राइमरी वाले फंदे, तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रैंज, तीन फंदों को सीधा बुनते हुए और चौते फंदे को स्लिप करते हुए मैंने पूरी लाइन कंप्लीट कर दिया। अब हम आयाते हैं wrong side में, अब बुने हुए फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, पहला फंदा slip कर लेंगे, बुनना चाहें तो उल्टा बुन लेजे, से दोनों फंदे हम उल्टा बुनेंगे, और ये जो slip किया हुआ फंदा है, इसे वापस slip करेंगे, तो तीन फंदा उल्टा, और चौते फंदे को हमें slip करना है तो, फिर तीन फंदा उल्टा, और चौता फंदा slip किया हुआ फंदा है, इसे वापस हम slip कर लेंगे, फिर तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, यानि बुने हुए फंदे को हमें उल्टा बुनना है, और slip किये हुए फंदे को slip करना है, तेक किसरे लाइन में हम अपने दूसरे रंग के उन से दो फंदा सीधा बनेंगे, एक और दो, तीसरे फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, फिर तीन फंदा हम सीधा बनेंगे, यह जिसे हमने स्लिप किया था, वो फंदा और इसके दोनों साइड वाले फंदे, इन तीन फंदों को हम सी सीधा बनेंगे एक दू और तीन फिर एक फंदे को हम स्लिप करेंगे और उसके बाद तीन फंदों को हम सीधा बनेंगे फिर एक फंदे को स्लिप करेंगे फिर तीन फंदे को सीधा एक फंदे को हम स्लिप करेंगे और तीन फंदे को सीधा बनेगे तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कमप्लेट कर लेंगे आसे हैं एक साहांदा स्लिप करना है और देखिए जिस फंदे को हमने स्लिप किया था वह का इसके दूनों साइड वाले फंदे इन तीन फंदों को हमें सीधा बना है तो देखिए फ्रेंट्स एक फंदा स्लिप करते हुए तीन फंदा सीधा बुनते हुए हमने पूरी लाइन कम्प्लीट कर दी अब हम रॉंग साइड में आ जाते हैं और बुने हुए फंदे को हम सीधा बुनेंगे और स्लिप की हुए फंदे को उन अपनी तरफ करेंगे इसे स्लिप करेंगे अब उन दूसरी ओर करेंगे और ये तीन फंदे हम सीधा बुनेते सामने से तो रॉंग साइड से भी हम सीधा बुनेंगे प्रैमरी करलर से बुनते समय रॉंग साइड में हम फंदे उल्टा बुनेंगे और सेकेंडरी करल से बुनते समय हम जब रॉंग साइड में होंगे तो फंदे सीधा बुनेंगे उन अपनी और स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करेंगे उन दूसरी और बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट करेंगे तो देखिए फ्रैंस हमने लाइन कम्प्लीट कर दिया अब हम फिर सामने की तरफ आगए तो अपने प्रैंमरी कलर के उन से पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे देखिए दो फंदे किनारे हैं तो पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे अब ये फंदा देखिए प्रैंमरी कलर का फंदा जो स्लिप किया हुआ है तो ये फंदा उसके दोनों साइड वाले फंदे इन तीन फंदों को हम primary color के उनसे सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन तीन बुने हुए फंदों में से ये बीच का फंदा इसे हम slip करेंगे अब ये देखिए primary color का फंदा है तो ये फंदा और इसके दोनों side वाले फंदे इन तिन फंदो को हम primary color के उन से सीधा बुनेंगे तो देखिए बुने हुए तीन फंदो में से ये बीच का फंदा यानि दूसरा फंदा इसे हम slip करेंगे फिर तीन फंदे हम सीधा बुनेंगे फिर चौथे फंदे को slip करेंगे, तीन फंदा सीधा, चौथे फंदे को slip करेंगे, तीन फंदा सीधा, चौथे फंदे को slip तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट करेंगे तो तीन फंदा सीधा और एक फंदा स्लिप करते हुए हमने पूरी लाइन कम्प्लीट कर दे अब हम आ जाते हैं रॉंग साइड में तो जब हम अपने प्राइमरी कलर के उन से बुनेंगे तो बुने हुए फंदे को हम उल्टा बुनेंगे तो तीन फंदा उल्टा चौते फंदे को स्लिप करना है दूसरे करल का ये धागा है इसे हमें स्लिप करना है फिर तीन फंदा उल्टा पिर चौते फंदे को स्लिप करना है फिर तीन फंदा उल्टा तो बुने हुए फंदे को उल्टा बुनते हुए और स्लिप की हुए फंद अब हमें अपने सेकेंडरी कलर के उनसे पहला फंदा सीधा बुनना है नेक्स्ट फंदे को स्लिप करना है अगला फंदा सीधा फिर नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है देखिए ये बुना हुआ फंदा अगला फंदा सीधा, फिर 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 सीधा करना है हमारे जो बीच का फंदा है उसे हमें सीधा बुनना है और देखिए ये तीन फंदों में से बीच के फंदे को सीधा बुनना है और दोनों साइड वाले फंदे को स्लिप करना है और ये फिर हमारा इसी कलर का फंदा है तो इसे भी हमें सीधा बुनना है एक फंदे को स्लिप कर अगले फंदे को सीधा बना है नेक्स्ट फंदे को स्लिप करना है फिर सीधा इसी तरह करते हुए हमें पूरी लाइन कम्प्लीट करने है तो देखिए फ्रैंट्स एक फंदा सीधा बनते हुए और अगले फंदे को स्लिप करते हुए हमने पूरी लाइन कम्प्लीट कर ली अब हम रॉंग साइट में आ गया है अब चुकि हमने सेकेंडरी कलर के उन से बुना है इसलिए स्लिप किये हुए फंदे को हम स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे उन दूसरी ओर करेंगे और बुने हुए फंदे को हमें सीधा बुना है उन अपनी और स्लिप के हुए फंदे को स्लिप करेंगे उन दूसरी और बुरने हुए फंदे को सीधा पूनेगे तो इसी तरह करते हुए बुने हुए फंदे को सीधा बुनते हुए और स्लिप की हुए फंदे को स्लिप करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे तो देखिए फ्रांस हमने पूरी लाइन कंप्लीट कर ली अब हम फिर सामने की तरफ आ गया है तो इस लाइन में हमें अपने primary color के उनसे बुर्णा है, तो हम दो फंदे सीधा पनेगे, एक दो और तीसरे फंदे को हम slip करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन और चौथे फंदे को हम slip करेंगे फिर तीन फंदे सीधा, एक, दो, तीन, फिर चौथे फंदे को हम सीधा बुनेंगे, चौथे फंदे को हमने सीधा बुन लिया, अब फिर हमें तीन फंदे को हमने सीधा बुन लिया, अब हमें तीन फंदे को हमने सीधा बुनना है, यह देखे, यह तीन फंदे हमारे तो इनके उपर वाले तीन फंदे हमें सीधा बनना है तीन फंदा सीधा बन लिया एक, दो, तीन और देखिए इसके उपर वाले ये फंदा हमें स्लिप करना है तीन फंदा देखिए तीन फंदे का डिजाइन है तो इसके उपर के ये तीनों फंदे हमें सीधा बुनने हैं एक, दो, और तीन और ये फंदा देखिए ये slip किया हुआ फंदा है तो इसके उपर का फंदा हमें slip करना है तो इनी चार फंदों को दूराते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे तो देखिए फ्रैंस हमने लाइन कम्प्लीट कर ली और अब हम रॉंग साइड में आ जाते हैं तो चुकि हमने अपने प्राइमरी कलर से बुनाई की है इसका मतलब हमें बुने हुए फंदे को उल्टा बुनना है और slip किये हुए फंदे को slip कर लेना है slip किये हुए फंदे को slip करना है और बुने हुए फंदे को उल्टा बुनना है अब हम फिर सामने की तरफ आ गए हैं तो अपने सेकेंडरी कलर के उनसे पहले फंदे को हम slip करेंगे और फिर तीन फंदे को हमें सीधा बुनना है एक दो तीन तो इन ही चार फंदो को हमें पूरी सलाई में दूरा आना है एक फंदे को slip करना है तीन फंदे को सीधा बुनना है एक फंदे को slip करना है और तीन फंदे को सीधा बुनना है तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट करेंगे रॉंग साइड से हम बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे पूरी लाइन कम्प्लेट करेंगे तो हमने सब भी फंदे बुन लिये, अब हम सामने की तरफ हैं, तो अब अपने प्राइमरी कलर के उन से दो फंदा सीधा बुनेंगे, एक और दो, और तीसरे फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, फिर तीन फंदा सीधा बुनेंगे, यह जो हमने फंदा स्लिप किया था वो और उसके दोनों साइड वाले फंदे, तीन फंदे हम सीधा बुनेंगे, फिर चौते फंदे को स्लिप करेंगे, देखें यह सफेद रंगे उनका बीच का फंदा है, इसे हम स्लिप करेंगे, फिर त slip करेंगे slip किया हुए फंदा उसके दोनों साइड वाले फंदे इन तीनों को हम सीधा बुनेंगे तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लेट करेंगे रॉंग साइड से बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे और slip किया हुए फंदे को slip करेंगे बुने हुए सबी फंदे उल्टा और स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप करते हुए लाइन कम्प्लीट कर लेंगे अब हम फिर सामने की तरफ आ गए तो पहले फंदे को हम सीधा बुनेंगे अपने सेकंडरी कलर के उन से पहरे फंदे को सीधा दूसरे फंदे को स्लिप करेंगे और फिर ये देखे जो फंदा हमने बुना था सफेद कलर का जो फंदा है इसे भी हम सीधा बुनेंगे और बुने हुए तीन फंदों में से ये बीच के फंदे को सीधा बुनेंगे और दोनों साइड वारे फंदे इनको हम स्लिप करनेंगे तो इस तरह एक फंदा सीधा, एक फंदा स्लिप करना है एक फंदा सीधा, एक फंदा स्लिप करना है इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट करनेंगे जो फंदे हमारे सफेद कलर के दिखना है उन्हें हमें सीधा बुनना है और इन तीन बुने हुए फंदों में से बीच के फंदे को हमें सीधा बुनना है और साइड वाले दोनों फंदों को हमें स्लिप करना है तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लेट कर लेंगे और रॉंग साइड से बुने हुए फंदे को स्लिप के हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे उन दूसरी और करेंगे बुने हुए फंदे को सीधा उन अपनी और slip किये हुए फंदे को slip करेंगे उन दूसरी और बुने हुए फंदे को सीधा इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे तो हमने लाइन कम्प्लेट कर ली अब हमें इस सेकंडरी कलर का कोई काम नहीं है तो इसे हम काल देंगे और अब प्राइमरी कलर के उन से सब भी फंदो को सीधा बुनेंगे और इसे हम ऐसे लपिटते जाएंगे हमें पूरी लाइन सीधा बुनना है और रॉंग साइड से सब भी फंदे उल्टा बुननेंगे अब हम फिर सामने की तरफ हैं तो हम सब भी फंदो को उल्टा बुननेंगे सामने से भी उल्टा और पीछे से भी उल्टा दोनों साइड से अब हम उल्टा उल्टा ही बुननेंगे तो हमने दो लाइन उल्टा उल्टा बुनने लिया हम फिर सामने की तरफ हैं, तो तेस फंदों को हम उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदर, पंदरा, सोला, सत्रा, ठारा, ठारा, पंदर, बेश, इक्किस, बाइस, और तेस, तेस फंदे हमने उल्टा बुन लिये, अब हम यहाँ पर एक मारकर लगा देंगे, तो अब हम इन नब्बे फंदो को तीन भागो में बाटेंगे, तेस फंदे के बाद हमने एक मारकर लगा लिया है, और इस साइड भी हमारे तेस फंदे हैं, और बीच में 38 फंदे हैं, 23 इधर और 23 इस साइड में, तो इन 38 फंदो को हम, दो दो फंदो को एक साथ लेकर उल्टा बुनेंगे, तो 38 फंदे हैं, दो का एक करेंगे, तो यहाँ पर हो जाएंगे 19 फंदे, अब देखिए, दो फंदो को एक साथ लेंगे, उल्टा बुनते हुए दो का एक, फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे, उल्टा बुनते हुए दो का एक, तो दो दो फंदो को जो हम एक साथ लेंगे, और दो का एक करेंगे, उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे, तो 38 30 वंदे हैं ये हमारे पास हो जाएंगे 19 वंदे तो इतना बुन के मैं आपको दिखाते हूँ तो हमने 38 वंदे को दो दो फंदे को एक साथ लेके उल्टा बुन दिया तो बीच में हमारे 19 वंदे हो गया अब इस मारकर को हम दूसरे सलाइ पे चढ़ा देंगे और से-स इधर 20 फंदे हैं तो इने हम उल्टा बुन देंगे और wrong side से सबी फंदों को उलटा बुन देंगे अब हम फिर सामनी की तरफ है तो 20 फंदों को हम उल्टा बुन देंगे तो हमने 23 फंदे बुन लिये अब मारकर को हम दूसरी सलाय में कर लेंगे अब देखिए यहां से लेके यहां तक जितने फंदे हैं हम दो-दो फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बुन लेंगे तो 19 फंदे हैं दो फंदो को एक साथ लेंगे उल्टा बुन लेंगे नेक्स्ट दो फंदो को एक साथ लेंगे उल्टा बुन लेंगे तो 19 फंदे थे 18 फंदों को हमने दो फंदों को एक साथ लेते हुए दो का एक कर दिया अब एक फंदा बचा है तो इसे लेंगे और साथ वाले फंदे को भी यानि मारकर के बाद वाले फंदे को भी लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे अब marker को यहां लगा देंगे अब last में 22 फंदे बचे हैं तो इने हम उल्टा बुनेंगे और रॉंग साइड से सब भी फंदे उल्टे तो रॉंग साइड से हमने सब भी फंदे उल्टे बुन लिये अब हम फिर सामने की तरफ आ गए हैं तो तेज फंदो को हम तो तेज फंदो को हम उल्टा बुनेंगे यानि मारकर तक के सबी फंदो को हम उल्टा बुन लेंगे फंदो को उल्टा बुनते हुए हम मारकर के पास पहुँच गया है तो अब हम इस मारकर को हटा देंगे अब दो दो फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे एक, दो, तीन, चार, और पांच अब इस दूसरे मार्कर को भी हम हटा देंगे और सीस फंदों को भी हम उल्टा बुनेंगे तो हमने सबी फंदों को उल्टा बुल लिया अब हम आ जाते हैं रॉंक साइड में और अब हम इन फंदों को क्लोज करेंगे तो हमने सारी बुनाई दस नंबर के फंदे पे की है लेकिन हम क्लोज नाइन नंबर के सलाई पे करेंगे हम नौ नंबर की सलाई पे इसे एक लोज करेंगे तो हम दो दो फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो काई करेंगे फिर इस फंदे को हम बाइश लाई में चलाएंगे और फिर दो फंदों को एक सार लेंगे उल्टा बोनते वए तो काय करेंगे तो हमने एक बड़े नमबर से last लाइन हम एक बड़े नमबर से कर रहा है इससे ये होगा कि फंदे धीले उतरेंगे और हमें पहनने में कोई परशाने नहीं होगी दो दो फंदो को एक सार लेंगे उल्टा बुनते हुए दो कायग अब फिर इसे 22 लाए में चलाएंगे दो फंदो को एक सार लेंगे उल्टा बुनते हुए दो कायग तो रॉंग साइट से हमने सबी फंदो को क्लोज करना है तो हमने सबी फंदो को क्लोज कर लिया अब हम लूप बड़ा करेंगे और इसमें से धावे को निकाल लेंगे और थोड़ा लंबा काटेंगे क्योंकि हमें अब इसकी सिलाई करने है तो देखिए फ्रेंट्स ये हमारा ऐसे बनके त्यार हुआ है अब हमें इसकी सिलाई करनी है तो इसको हम ऐसे उल्टा करेंगे और फिर यहां से लेके और आगे तक हम सिल लेंगे इसकी सिलाई में एक बार इस साइल में एक बार इस साइल में ऐसे दूनों तरफ हम इसे सिलते हुए हम यहां तक पहुंचेंगे तो यहां तक सिलके मैं आपको दिखाते हूं तो देखिए फ्रैंस हमने यहां तक सिलाई कर दी है और लगभग एक इंच हमने छोड़ दिया है अब क्या करेंगे कि अब हम इसे देखिए अब हम सिर्फ एक तरफ से ही इसे घुमाते हुए अब हम इसकी इसे गुल गुलाकार में चिलाई करेंगे और इसको ऐसे हम खीच देंगे इससे क्या होगा कि यहां पे हमारा नूक नहीं निकलेगा और इसे हम ऐसे पक्का कर देंगे हम इसको सीधा कर देंगे हमारी जूति बनके तयार है देखिए फ्रेंट्स कितना कुपसुरत लगदा है तो आशा है आपको पसंदाय होगा तो यदि आपको मेरा यह जूति डिजाइन अच्छा लगा हो तो प्रेंगे इसे आप लाइक करें अपने फ्रेंट्स और फैमिली में शेयर करें थैंक्स फर वाचिंग